हेलो दोस्तों, नमस्कार। MARUTI NANDAN ACADMEY में आप सभी का स्वागत है। आज हम माइक्रोसॉफ्ट word में रसीद कट्टे का निर्माण करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम कुछ फंक्शनों का प्रयोग करेंगे, जैसे होम के जस्ट राइट हैंड साइड पर इंसर्ट फंक्शन होता है। इंसर्ट फंक्शन में हम शेप पर जाएंगे। शेप में विभिन्न प्रकार के हमें शेप देखने को मिलते हैं, पर हम सबसे पहले एक बॉक्स का निर्माण करेंगे। जब हम बॉक्स का निर्माण करेंगे तो साथ ही हम एक और बॉक्स का निर्माण करेंगे, पर इंसर्ट फंक्शन पर ना जाकर हम उस बॉक्स को कॉपी करेंगे। कॉपी कैसे करेंगे दोस्तों, सबसे पहले जो बॉक्स बनाया हुआ है उसी को हम माउस के साथ जो है शिफ्ट करेंगे और शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ प्रयोग करेंगे तो दूसरा बॉक्स हमारा बन जाएगा। अब हम दोनों बॉक्सों के बीच में लाइन को ड्रॉ करेंगे। लाइन जब ड्रॉ हो जाएगी तो हमें डॉटेड लाइन चाहिए, तो हम फॉर्मेट ऑप्शन पर जाएंगे। फॉर्मेट ऑप्शन में हम डैश वाली लाइन का सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हमें बॉक्स में लिखने के लिए ऐड टेक्स्ट करना होगा। कर्सर हमारा जो है बॉक्स के अंदर प्रदर्शित होगा। भाषा का चयन करना होगा। अब हमें हिंदी भाषा में लिखना है तो हमें हिंदी भाषा का प्रयोग करना है। यहाँ पर हम सबसे पहले ध्यान रखिएगा, जो भी आप कंटेंट बना रहे हैं आप उसको पूरा टाइप कर लें। इसके बाद आपका दूसरी प्रक्रिया होती है कलर करना, उसको अलाइनमेंट को सेट करना, अक्षर को बड़ा और छोटा करना। यह प्रक्रियाएं बाद में की जाती हैं। सबसे पहले ध्यान रखें, कंटेंट को पूरा लिख लें और सेव करते हुए चलें।
जब आप एक बॉक्स में अपना कंटेंट पूरे तरीके से टाइप कर लेंगे तो आपको दूसरे बॉक्स में इसको कॉपी करना रहता है। तो आप कंट्रोल के साथ कॉपी करेंगे, सी का प्रयोग करेंगे और कंट्रोल के साथ वी से आप इसको दूसरे बॉक्स में पेस्ट कर देंगे। तो सबसे पहले दूसरे बॉक्स में एड टेक्स्ट कर लें। अब पूरे कंटेंट को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी और कंट्रोल we के साथ आप इसको पेस्ट करें। अब आप देख सकते हैं कि कंटेंट जो है दोनों साइड यानी दोनों बॉक्स में अच्छे तरीके से लिखा गया है। तो अब हम कलर की प्रक्रिया का प्रारंभ करेंगे। तो बॉक्स में हम कलर को सिलेक्ट करेंगे। कलर सिलेक्ट करने के बाद बाद में हम हमारे जो अक्षर दिए हुए हैं, जो मेन हेडिंग है, उसको सेट करेंगे, अलाइनमेंट सेट करेंगे। सेंटर अलाइनमेंट करने से अक्षर बॉक्स के बिल्कुल बीचों बीच आएगा। अब उसका साइज बड़ा करेंगे। बड़ा करने के बाद हम अक्षर के कलर को करेंगे सिलेक्ट और अगर चाहें तो फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं।
अब हमें नीचे की ओर भी यहाँ पर राशि जहाँ डाली जाती है उसको बनाना है, तो एक बॉक्स का प्रयोग करेंगे और रुपए का साइन यहाँ पर लगाएंगे। इसी रुपए के साइन को हम दूसरे बॉक्स में कॉपी करेंगे। आपको एक बार बता दिया है कि पहले सबसे पहले हमें बॉक्स को सिलेक्ट करना होता है और उसे माउस के साथ कंट्रोल बटन को दबाकर दूसरे बॉक्स में खसकाया जाएगा, यानी उसको शिफ्ट किया जाएगा, तो वो बॉक्स जो है हमारा कॉपी हो जाता है। यहाँ पर जो है हेडिंग को अच्छे से तैयार कर लें। यहाँ पर आप देखेंगे कि पहले ही कंटेंट को सिलेक्ट किया गया है और टैब बटन के माध्यम से शिफ्ट किया गया है। यह एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रक्रिया है जिसमें आप पूरे कंटेंट को एक साथ सिलेक्ट करते हैं और शिफ्ट के साथ ना करके आप टैब बटन से पूरे कंटेंट को एक साथ शिफ्ट करते हैं। अब हमें जहाँ पर राशि डलनी है उस बॉक्स को सिलेक्ट करके कॉपी करेंगे हम दूसरे बॉक्स में, तो कंट्रोल दबाकर माउस को शिफ्ट करना है और हमारा जो दूसरा बॉक्स है वह कॉपी हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो है रसीद कट्टा पूरे तरीके से बन चुका है। अगर आप सभी विद्यार्थियों को यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ विद्यार्थी, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं ऑफलाइन तो हमारे सेंटर पर आ सकते हैं। एड्रेस आपको दिया हुआ है, इंग्लिशपुरा मेन रोड, सीहोर।